हमें class intervals given है और साथ में इनकी frequencies बताना है given options में से median class कौन सी होगी median class बताने के लिए सबसे पहले हमें CF alay column को fill करना होता है CF means cumulative frequency इसको fill करने के लिए सबसे पहली frequency सेम रहेगी यानि 2 यहां पे सेम लिखा जाएगा 2 plus 4, 6, 6 plus 1, 7, 7 plus 3, 10 and 10 plus 5, 15 यह जो last number आया है CF alay column में इसको बोलते है n यानि यहां पे n की value होजेगी 15 तो हमें यहां से n by 2 की value निकालनी होगी 15 by 2 होता है 7.5 अब आपने क्या करना है इस 7.5 को check करना है इस column में कि 7.5 किस number से पहले लाए कर रहा है तो आप होगे 10 से पहले लाए करेगा 7.5 तो इस 10 के जो सामने वाली class interval है इसी को हम median class कहते हैं तो 40 to 50 median class होगी यानि C option इसका correct answer